Good morning दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo Education Services Private Limited. आज ये हम लोग जो वीडियो बनाने जा रहे हैं वो पर्टिकुलर हम लोग जो बना रहे हैं हमारे ब्रांचेस के लिए, हमारे स्टूडेंट के लिए एवं यस देश के लिए तो है ही है। ये वीडियो शायद जो लोग देख रहे हैं वो लोग को ऐसा लगेगा it's one kind of promotion. It's not a promotion, it's just for the awareness. हाँ जी दोस्तों, एक्चुअली हो क्या रहा है अभी हमको मालूम है, पूरे वर्ल्ड में हर एक कंट्री ऑलमोस्ट लॉकडाउन होके पड़ी हुई है। अभी कल की अगर हम लोग बात करें, कल जो प्रधानमंत्री का जो संदेश था उसके अंदर भी एक चीज़ बोली गई है, WHO वालों की भी नज़र अपने ऊपर अभी है। रीज़न एक ही है, सी दूसरी सब कंट्री के अंदर उतना पॉपुलेशन नहीं है तो वहाँ पे उनको कंट्रोल करना इजी हो जाता है, तो भी वहाँ पे इतनी हालत ख़राब हो रही है। और अपने इंडिया के अंदर 140 करोड़ की आबादी है और इतनी आबादी के बीच में जो सुविधा चाहिए हमको सबको पता है उतना मौजूद नहीं है। तो ये चीज़ को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कि गुजरात हो या दिल्ली हो या राजस्थान हो, कुछ पढ़े हुए अनपढ़ लोग, ये वर्ड अभी यूज़ करना पड़ रहा है, उसका रीज़न है। सी गांव वाले बेचारे गांव के अंदर आराम से बैठे हुए हैं, जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनको भी डर है, वो डर के माहौल से घर के बाहर नहीं निकल रहे। लेकिन जो युवा वर्ग है, जो पढ़ा हुआ है, जो इंटरनेट से कनेक्टेड है, जो न्यूज़ मीडिया से कनेक्टेड है, जो प्रेस मीडिया से भी कनेक्टेड है, उनको अभी भी ये समझ नहीं आ रहा है कि कितना खतरनाक चीज़ होने जा रहा है। मेरी पूरी लाइफ की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मेरे पुख्तों की पूरी लाइफ के अंदर आज तक ये कंडीशन कभी किसी ने नहीं देखी हुई है कि 21 दिन तक कोई भी कंट्री लॉकडाउन रहा होगा। अभी ये चीज़ हर एक कंट्री के अंदर लागू हो रही है। ये वायरस आने के बाद हर एक कंट्री एक दूसरे से अलग होके पड़ी हुई है, हर कोई स्टेट एक दूसरे से अलग होके पड़ा हुआ है, हर कोई सिटी एक दूसरे से अलग होके पड़ी हुई है। कोई भी गवर्नमेंट को ये बंद करने में इंटरेस्ट नहीं होता है। ये पब्लिक को समझने की ज़रूरत है। ये जो भी बंद किया जा रहा है वो आपके किफ़ायती, आपके फ़ायदे के लिए है, आपकी हेल्थ को ध्यान में रखते हुए एक्शन लिया जा रहा है। अगर हम लोग पहले एक चीज़ समझते हैं, जो चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है, 3 स्टेज है टोटल ये वायरस के। हम लोग बार बार सुनते आ रहे हैं कि पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। क्या है एक्चुअली पहला, दूसरा और तीसरा चरण? अगर इसको आप एक बार समझ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्यों यहाँ पे गवर्नमेंट ये लॉकडाउन की कंडीशन क्रिएट की हुई है और क्यों आपको बोल रही है कि घर के बाहर ना निकले। सबसे पहला चरण हम लोग अगर बात करेंगे, फर्स्ट फेज, फर्स्ट फेज़ की बात करते हैं कि कोई एक व्यक्ति है जो फॉरेन कंट्री से इंडिया रिटर्न आया है। यहाँ से आने के बाद वो पहले तो खुद को चेक करवा रहा है अस्पताल में जाके, वहाँ पे उसको कोई भी रोग के लक्षण नहीं देखने को मिल रहा है। उसके बाद वो घर जाता है, घर के अंदर जाके एक रूम के अंदर नहीं कर लेता है। वो सिर्फ खुद को सेल्फ क्वारंटाइन करने का मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे वो उसको अंदर बंद कर दिया उसने, दूसरे परिवार के मेंबर से वो बातचीत नहीं कर रहा है, उसको जो भी चीज़ें चाहिए रूम के अंदर बैठे मिल रही है, दूसरे रूम के अंदर आवन जावन नहीं कर रहा है वो, एवं बाजू बाजू के जो पड़ोसी है उनको जाके भी नहीं मिल रहा है। 5 से 6 दिन के बाद उसको कुछ सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं, चेक करवाया जाता है, पॉजिटिव केस होता है, उसका इलाज किया जाता है 10 से 12 दिन और वो कंप्लीट हो जाता है। ये केस के अंदर हमको मालूम था कि ये व्यक्ति यहाँ पे इन्फेक्टेड है, इसका इलाज भी हो गया और एंड the day clear भी हो गया। ये था फर्स्ट फेज। सेकंड फेज की अगर बात करेंगे हम लोग तो एक व्यक्ति फॉरेन से यहाँ पे रिटर्न इंडिया में आ रहा है, यहाँ से घर पे जाने के बाद घर वालों से कोई भी क्वारंटाइन जैसा कंडीशन क्रिएट नहीं कर रहा है, हर एक रूम में घूम रहा है एवं आजू बाजू के पड़ोस में भी जाके घूम रहा है। उससे भी ज़्यादा हटके अपनी खुद की दुकान है, प्रोविज़न स्टोर या जो भी है, वहाँ पे जाके भी एक्टिवली काम कर रहा है। 6-7 दिन के बाद इसे भी पॉजिटिव आता है, एडमिट किया जाता है 10 से 12 दिन, उसके बाद वो क्लियर हो जा रहा है। लेकिन घर के अंदर जो 4 से 5 मेंबर थे, पड़ोस के 4-5 मेंबर थे, ये 4-5 मेंबर थे, यहाँ पे शॉपिंग में जहाँ पे वो काम कर रहा है वहाँ पे करीबन 400 लोग पर डे आपसे विजिट करते हैं, आपसे मिलते हैं। अगर आप अपनी दिनचर्या काउंट करेंगे तो दिनचर्या के हिसाब से आप अगर काउंट करेंगे तो सुबह में आप दूध वाले से गिन लीजिए, उसके बाद आप सब्जी वाले को गिन लीजिए, उसके बाद आप कोई ग्रोसरी शॉप में जा रहे हैं उसको काउंट कर लीजिए, आप किसी प्रेस वाले को जो न्यूज़पेपर लेके आ रहा है उसको काउंट कर लीजिए, ऑफिस के अंदर जाके आप करीबन 10 से 15 लोगों से तो डायरेक्टली कांटेक्ट में आते हो। अगर काउंट करेंगे आप इनसे मिलते हो, ये दूसरों को मिलता है, इनडायरेक्टली और डायरेक्टली आप 400 से 500 लोग को मिलते हो।
ये है हुआ सेकंड स्टेज, यहाँ पे आपको पता है कि आप इतने लोग से मिले हो, आइडेंटिफाई आप कर सकते हो और वहाँ पे ये चीज़ को रोका जा सकता है सभी लोग को इलाज करके। लेकिन अब जो थर्ड स्टेज जो है, जहाँ पे ये लॉकडाउन की कंडीशन करी गई है, सबसे इम्पोर्टेंट ये है। यहाँ पे ये जो भाई साहब आए थे वो सब्जी मंडी में भी गए, दूध वाले के वहाँ पे भी गए, ग्रोसरी शॉप में भी गए। यहाँ पे दूसरे 400 लोग दिन में आ रहे हैं, ये लोग फिर दूसरी सिटी में ट्रैवल कर रहे हैं। इसको अगर पॉजिटिव आता है, इसको पता नहीं है कि कहाँ कहाँ पे गया था, ये भी पूरे दिन में 10 जगह पे गया होगा, तो कहाँ से उसको लगा है। आइडेंटिफिकेशन डिफ़िकल्ट है। So it's not a small thing. अगर हम लोग बात करते हैं थर्ड स्टेज इतना भयंकर हो जाएगा अगर हम लोगों ने केयर नहीं किया। ये बहुत सिंपल भाषा में आपको बता रहा हूँ। पब्लिक को सब्जी लेने जाना है तो कुछ डिस्टेंस बना के रखिए, पब्लिक भीड़ में निकल जा रही है वहाँ पे इलाकों में, और ये पब्लिक वो जा रही है जो पढ़ी लिखी है, जिनके हाथ में स्मार्टफोन है आज के डेट में, जिनके सामने टीवी लगा हुआ है, हर एक जगह पे न्यूज़ दिखाई जा रही है कि यहाँ पे इतनी डेथ हो रही है, इतना केस पॉजिटिव आ रहा है, उसके बावजूद भी वहाँ पे कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। आज का ये वीडियो बनाने का तात्पर्य एक ही था, हम लोग जो एजुकेशन का बिजनेस लेके बैठे हैं, मेरी हर एजुकेशन कंसल्टेंट से भी ये राय है, उनसे एक रिक्वेस्ट है, ये वीडियो मैं अभी हिंदी में बना रहा हूँ, दूसरे कंसल्टेंट अगर यही वीडियो को अपनी लोकल लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करके भी बना सकते हैं, इवन ऑडियो क्लिप बना के भी आप वायरल कर सकते हैं। सी, आपकी एक बात से 4 लोगों पे असर होता है तो अच्छी बात है, करनी चाहिए। अभी घर पे बैठ के किसी के पास कोई काम नहीं है, काम है, आप खुद सेफ रहेंगे, अपने आसपास के लोगों को सेफ रखेंगे, और सोशल मीडिया के अंदर आप यूटिलाइज करते हो प्रॉपरली, तो सोशल मीडिया एक वसुधैवकम कुटुंबकम वाला कंडीशन क्रिएट करता है कि आप घर के अंदर बैठे बैठे पूरी दुनिया से कनेक्टेड है, आपकी बात को पूरी दुनिया तक आप फैला सकते हो। तो ये चीज़ को नज़रअंदाज ना करते हुए जितना हो सकता है ट्राई कीजिए कि दूसरों तक अवेयरनेस आप फैला सको। थर्ड स्टेज के अंदर की बात है, अभी हम लोग सब लोग one kind of self quarantine condition के अंदर बैठे हुए हैं। सेल्फ क्वारंटाइन के अंदर गवर्नमेंट का जो कंडीशन है, मैं अपनी हर एक ब्रांच को भी ये बोलूँगा, कि सेल्फ क्वारंटाइन के अंदर गवर्नमेंट ने जो सर्कुलर डिक्लेयर किया हुआ है वो कंडीशन के हिसाब से आपको घर पे अंदर भी रहना पड़ेगा। घर के अंदर कुछ आपको लगता है कोई एक व्यक्ति को सर्दी जुकाम है, उसको सी फैमिली के अंदर हम लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए, मैं मानता हूँ किसी को आप बोलोगे भाई दूर दूर जाके बैठ, वो गलत लगेगा उसको, लेकिन it's for the safety only. घर के अंदर किसी एक व्यक्ति को कुछ सर्दी जुकाम है, उसको ट्राई कीजिए थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखने के लिए, क्योंकि अगर उसको कुछ भी पॉजिटिवली सी वो पिछले दिनों में कहाँ गया था, क्या गया था, कोरोना जो आया था, जो आइडेंटिफाई हुआ था, that means कि वो तुरंत आइडेंटिफाई नहीं हुआ है। जो पहला केस इंडिया में पाया गया तो वो 10 दिन पहले किसी को जाके मिला होगा या कहीं से ट्रैवल करके आया होगा और उस टाइम पे उसका आइडेंटिफाई हुआ है, और 10 दिन के अंदर उसने क्या क्या वहाँ पे किस किस को मिला था वो आपको पता नहीं होता है। तो वैसा नहीं बोल सकते हो कि आप फॉरेन नहीं गए हो तो आपको नहीं हो सकता है, आपको भी हो सकता है। आप कहीं पे ट्रैवल करके आए हो, किसी के साथ बैठ के आए हो, इवन कोई रेस्टोरेंट में आप गए हो, सीसीडी में गए हो या स्टारबक्स में गए हो कहीं पे चाय पीने कॉफ़ी पीने के लिए, आपसे पहले कोई आके गया हो और वहाँ पे वायरस छोड़ के गया हो। कई बार ऐसा भी होता है कि आप रोड पे चलने के लिए गए मॉर्निंग वॉक के अंदर और रास्ते पे ऊपर किसी ने थूक लिया हो, जो कोरोना इफेक्टेड बंदा है उसके थूक के ऊपर आपका पैर पड़ा है, आप वो चप्पल के साथ घर पे आ रहे हो और घर के अंदर उसकी वजह से भी फैला हो सकता है। किसी भी चीज़ को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अगर घर के अंदर किसी भी एक व्यक्ति को थोड़ा भी इन्फेक्शन का आपको डाउट लग रहा है, तुरंत भागदौड़ करने की ज़रूरत नहीं है। जो होता है डॉक्टर को दिखाइए, आपका जो फैमिली डॉक्टर उसको दिखा के दवाई ले लीजिए और डिस्टेंस बना के रखिए। सोशल डिस्टेंस ज़रूरी है आज की डेट में। और ये वायरस एक शुरुआती दौर बोल सकते हैं हम लोग केमिकल वॉर के बारे में। सी इससे पहले प्लेग आया, सार्स आया या स्वाइन फ्लू आया, वो जो वायरसेस थे उसका सोर्स सभी को पता था कि वो किधर से आया है। प्लेग आया था तो चूहे के अंदर से आया था तो उसको रोक पाए। स्वाइन फ्लू आया था मुर्गी के अंदर से आया था तो वहाँ पे हम लोग उसको रोक पाए, उसको क्योर कर लिया गया। लेकिन कोरोना के बारे में आज तक किसी को भी प्रॉपर एविडेंस नहीं मिला है कि वो कहाँ से निकला है और कहाँ पे जाके रुकेगा। फिगर भी आप वर्कआउट करेंगे तो जो पहली 1 लाख डेथ हुई है करीबन 68 डेज में, मीन्स काफ़ी लंबा ड्यूरेशन मिला है। उसके बाद 10 दिन और 4 दिन के अंदर 1-1 लाख बढ़ रहा है, मीन्स बहुत डेंजरस चीज़ इसको बोल सकते हो आप। तो इसके लिए जो भी है लॉकडाउन की जो कंडीशन अभी पैदा हो रही है उसको ध्यान में रखते हुए आपको घर में बंद रहना पड़ेगा। तो मेन चीज़ यही है हमारी जो राय है।
जो भी है अभी डिस्टेंस बना के रखिए, जितना होता है उतना मैसेज सर्कुलर करने को ट्राई कीजिए। मेन चीज़ आती है वहाँ पे जो पढ़े हुए लोग हैं उनका ड्यूटी क्या आता है? उनका ड्यूटी आता है दूसरों को गाइड करें। यहाँ पे लोग लीडरशिप करने निकल रहे हैं, पब्लिक भीड़ इकट्ठा हो रही है, पुलिस के साथ हाथापाई कर रहे हैं, घर पे नर्सिंग स्टाफ आ रहा है, पैरामेडिकल स्टाफ आ रहा है, उसको प्रॉपरली सपोर्ट नहीं किया जा रहा है। वो लोग अपनी फैमिली छोड़ के उनकी ड्यूटी निभा रहे हैं, जबकि आप घर के अंदर बैठे हुए हैं। वो कोई पर्टिकुलर कोई केमिकल जोन से सराउंडेड, वो प्रोटेक्टेड नहीं है कि उनको कोरोना नहीं लग सकता है। वो पूरे दिन में 50 लोग से कांटेक्ट में आ रहे हैं, वो 50 लोग में जिनसे बहस कर रहे हैं उसमें कोई कोरोना इफेक्टेड बंदा भी आ सकता है, लेकिन वो लोग अपनी जान की परवाह ना करते हुए अपनी ड्यूटी बजा रहे हैं। वहाँ पे जाके आपको लीडरशिप करने की ज़रूरत नहीं है। लीडरशिप करनी है तो घर के अंदर बैठ के करो लीडरशिप, कि जो दूसरों के काम आ सके। दूसरों की लाइफ के साथ खिलवाड़ करने का आपको कतई कोई हक नहीं है। तो मेन चीज़ है 21 दिन का जो ड्यूरेशन है, 3 हफ्ते का टाइम है, निकल जाएगा। सबको परेशानी हो रही है, सबका बिजनेस अभी रुका हुआ है, लेकिन अगर जान है आपकी तो जहान है। अगर आप सोचते हो कि आप बाहर निकल के कुछ अच्छा कर सकते हो तो गलत है। बाहर ना निकलोगे तो वो सबसे अच्छा काम कर रहे हो आप आज की डेट में। तो घर के ऊपर बने रहिए, अपने बच्चों का, बुज़ुर्ग का ख्याल रखें। घर में कलेश भी बहुत आएंगे इस बार, वो मैं जानता हूँ। रीज़न क्या होता है, कई बार बुज़ुर्ग को आप बोलोगे कि भाई आप ये बच्चे को हाथ मत लगाओ, उसको सर्दी जुकाम हुआ है, उसको बुरा लगे, उसमें भी झगड़े हो सकते हैं। लेकिन सबको संभलने, सबको सोचने की बात है, सबको संभलना है, एक दूसरे को समझना है। ये एक टाइम मिल रहा है जब आप पूरा टाइम स्पेंड कर पा रहे हो। अदरवाइज़ ये भाग दौड़ वाली लाइफ के अंदर आज तक कभी आपको इतना टाइम नहीं मिला होगा कि आप फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर पाए होगे। तो ये एक आपको वैकेशन मिल रहा है या जो भी आप समझो, फैमिली के हर एक मेंबर को समझने का चांस मिल रहा है। कई बार ऐसा भी होता है कि बिज़नेस लेके बैठे हो पेरेंट्स लोग, घर से बाहर ही भाग दौड़ कर रहे हैं। कई बार वाइफ हस्बैंड दोनों घर पे नहीं होते अवेलेबल, बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चे का मेंटालिटी क्या है पेरेंट्स को पता नहीं होता है। मे बी शायद उनको ये अभी बच्चों को समझने का टाइम मिल रहा है। कई बार ऐसी चीज़ होती है पेरेंट्स के साथ बच्चा आज तक कभी रहा ना हो, बाहर रहा हो, बैंगलोर या हैदराबाद कहीं पे भी रहा हो, अभी वो दिल्ली आके बैठा हो, पेरेंट्स के साथ उसको टाइम स्पेंड करने को टाइम मिल रहा है। सोशल डिस्टेंस बनाइए, मैक्सिमम ट्राई कीजिए, सोशल मीडिया का यूज़ कीजिए। सोशल मीडिया पे आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है उसको क्रॉस चेक कीजिए, रूमर के ऊपर ध्यान मत रखिए।
कुछ चीज़ें वैसी भी आजकल की जनता जो है एजुकेटेड है, कुछ चीज़ें ऑनलाइन शुरू है, ऑनलाइन भी ऑर्डर करके आप मंगवा सकते हो, वहाँ पे उसको ऑनलाइन यूज़ करो। जहाँ तक ज़रूरत नहीं पड़ती है बाहर मत निकलो। जिन लोगों को नॉलेज नहीं है वो बाहर निकल रहे हैं तो ठीक बात है, लेकिन सबको बाहर निकल के भीड़ करके इसको स्प्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, इसको रोकने की ज़रूरत है। सबसे बड़ा ध्यान रखिएगा आप, मौसम अभी तो गर्मी का आ रहा है, अगर ये चीज़ को कंट्रोल नहीं की गई और बारिश का टाइम आ गया, वहाँ तक अगर ये लंबा चला तो फिर कभी भी हम लोग ऊपर नहीं उठ पाएंगे। हम लोग ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहे हैं, इतने सारे परेशानियों से जूझ के हम लोग ऊपर आए हुए हैं और एक लेवल अचीव किया हुआ है। आज की डेट में जो अपना रिस्पेक्ट किया जा रहा है वो रिस्पेक्ट को बना के रखने की ज़रूरत है, पूरी दुनिया को दिखाने की ज़रूरत है कि इंडिया क्या कर सकता है। 140 करोड़ की आबादी में आज की डेट में सिर्फ 500-600 केस है, मे भी शायद बढ़ के वो 2000-3000 भी जा सकते हैं। लेकिन ट्राई करें कि अपना जितना से जितना कम इंसान अपने यहाँ पे कंट्री में मरे, जितना बचे। हर एक इंसान की लाइफ की वैल्यू है यहाँ पे, हर एक इंसान की लाइफ की ऊपर उसका पूरा परिवार यहाँ पे डिपेंड रहता है। तो आपकी एक गलती की वजह से मे बी शायद आपके पड़ोस में या आपके अगल बगल में किसी को नुकसान हो सकता है। आप तो बच जाओगे, दूसरों की लाइफ के साथ आप खिलवाड़ कर बैठे होगे उस टाइम पे, और उस टाइम पे आपको पता भी नहीं होगा कि आपकी वजह से कितने लोग मरे हैं। तो बेटर है घर पे बैठे रहिए, टाइम स्पेंड कीजिए, डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ है आपके पास, बुक्स रीडिंग कीजिए, न्यूज़पेपर रीडिंग कीजिए। न्यूज़पेपर नहीं आ रहा है ओके, आर्टिकल्स पढ़िए, ऑनलाइन वेबसाइट आपके पास अवेलेबल है कई जगह पे, वहाँ पे जाके आप कुछ ना कुछ पढ़ सकते हैं। नॉलेज गैदरिंग कीजिए आप, या फिर ये हम लोग जो कर रहे हैं एक्टिविटी जो मैं कर रहा हूँ अभी, कुछ ना कुछ बना के शेयर कीजिए, उसमें कोई शर्म वाली बात नहीं है। यहाँ पे कुछ आप स्प्रेड कर रहे हो। और मेरा फिर से ये रिक्वेस्ट है मेरे हर एक कंसल्टिंग फ्रेंड से जो मेरे एजुकेशन फील्ड से बिलोंग करते हैं, क्योंकि एजुकेशन फील्ड से बिलोंग करने वाला हर एक बंदा अपनी भाषा में अपनी प्रजा को कुछ ना कुछ गाइड कर सकता है। और अपना ये अभी ड्यूटी है बिजनेस को साइड पे रख के अपनी लैंग्वेज के अंदर जितना हो सकता है उतना ये बात को स्प्रेड करने को ट्राई करें। आज के लिए बस इतना ही। हमारी जो भी ब्रांच है, हमारे जो भी स्टूडेंट है और हमारे देशवासी है, अपना खुद का ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें और जितना होता है उतना ये मैसेज को स्प्रेड करने को ट्राई करें कि एटलीस्ट दूसरे लोगों को भी केयर करने का पता चले। धन्यवाद।